नमस्कार दोस्तों, welcome to studyiq judiciary। दोस्तों, अक्सर हम हिंदी में एक मुहावरा सुनते हैं कि घी अगर सीधी अंगुली से नहीं निकल रहा है तो अंगुली टेढ़ी करनी पड़ती है, लेकिन क्या ये मुहावरा लेजिस्लेटिव स्फीयर में लागू होगा? आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। हम बात करेंगे doctrine of colourable legislation की, एक ऐसा प्रिंसिपल जो कि कहता है कि अगर आपको कोई काम डायरेक्टली करने से मना कर दिया गया है तो उसे आप इनडायरेक्टली भी नहीं कर सकते हो। So basically if you are prohibited from doing something directly, you can't do that thing indirectly as well. आज के अपने इस सेशन में हम समझेंगे मतलब इस डॉक्ट्रिन का और जानेंगे कि कहाँ कहाँ ये डॉक्ट्रिन लागू होती है और इससे जुड़ा हुआ केस लॉ भी आज हम देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये कि अगर आपने studyiq judiciary को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपकी जुडिशरी की और अगर आप क्लैट की तैयारी कर रहे हैं तो क्लैट की जो preparation है वो और ईजी हो सके। साथ ही में अगर आप यूपीएससी में इंटरेस्टेड हैं तो studyiq का फोर्थ LIVE Foundation Batch जो है वो लॉन्च होने जा रहा है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त से, जो कि सुबह आठ बजे की इसमें क्लासेस रहेंगी। आपको करना क्या है, चांद लाइव का ये कोड इस्तेमाल करना है और अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको ये बैच मिल जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारी आपकी डॉक्ट्रिन को। देखिए, ये जो डॉक्ट्रिन है इसका जो बेसिक प्रिंसिपल है वो तो यही है that what can not be done directly should also not be done indirectly. लेकिन इसे थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। हम सब जानते हैं कि भारत में एक फेडरल स्ट्रक्चर चलता है, यानी कि हमारे यहाँ पर दो फॉर्म्स ऑफ या दो टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट है। एक सेंट्रल गवर्नमेंट आ जाती है और दूसरी आ जाती है वेरियस स्टेट गवर्नमेंट्स। नाउ हम ये भी जानते हैं कि दोनों ही गवर्नमेंट्स के बीच में सब्जेक्ट्स को डिवाइड कर दिया गया है। अब ये सब्जेक्ट्स कुछ इस तरह से डिवाइडेड हैं। हमारा सेवन्थ शेड्यूल बेसिकली डिवाइड करता है सब्जेक्ट्स को, और आर्टिकल 246 है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो कि कहता है कि जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो केवल उन्हीं सब्जेक्ट्स पर कानून बनाएंगी जो कि सेवन्थ शेड्यूल के लिस्ट टू में दिए गए सब्जेक्ट्स हैं, यानी कि स्टेट लिस्ट में जो सब्जेक्ट्स दिए गए हैं उन्हीं पर कानून बनाएंगी। पार्लियामेंट के लिए ये कहा गया है कि पार्लियामेंट केवल उन्हीं सब्जेक्ट्स पे कानून बनाएगी जो कि list one of the seventh schedule में सब्जेक्ट्स दिए गए हैं, यानी कि यूनियन लिस्ट में सब्जेक्ट्स दिए गए हैं। इसी तरह से एक कंकरेंट लिस्ट भी है जिसे हम लिस्ट थ्री कह देते हैं, जो कि सेवन्थ शेड्यूल में ही है, और इस कंकरेंट लिस्ट के जो सब्जेक्ट्स होंगे उस पर दोनों को, यानी कि पार्लियामेंट को और स्टेट गवर्नमेंट्स को भी कानून बनाने की इजाज़त है। ऐसे में हम यहाँ पर सबसे पहले तो ये लिस्ट ही देख लेते हैं। देखिए, लिस्ट वन जो है वो यूनियन लिस्ट है, जो कि जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे कि defence of India, naval, military, air force, foreign affairs, railways, post cards, telegraphs and banking etcetera, ऐसे सब्जेक्ट जो कि पूरे देश में जिनमें यूनिटी होना, यूनिफॉर्मिटी होना ज़रूरी है, ऐसे सब्जेक्ट जो हैं वो पार्लियामेंट के हवाले कर दिए गए हैं। इसी तरह से स्टेट गवर्नमेंट के लिए या स्टेट जो लेजिस्लेचर्स हैं उनके लिए लिस्ट टू में सब्जेक्ट्स दिए गए हैं। जो लोकल सब्जेक्ट्स रहते हैं जहाँ पर लोकल एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत होती है, जैसे कि public order, police, prison, public health and sanitation, betting and gambling etcetera, ये जो है स्टेट गवर्नमेंट्स या लेजिस्लेचर के हवाले कर दिए गए हैं। कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जिस पे दोनों गवर्नमेंट्स जो हैं वो कानून बना सकती हैं, चाहे वो जैसे कि क्रिमिनल लॉ हो गया या फिर मैरिज एंड डाइवोर्स हो गया, बैंक्रप्सी हो गया, इंसॉल्वेंसी हो गया, फॉरेस्ट, इलेक्ट्रिसिटी एटसेट्रा। अब ऐसे में हमने अभी अभी देखा कि भाई डिफाइन कर दिया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए भी या पार्लियामेंट के लिए भी कि आप इस लिस्ट पे काम करेंगे या फिर आप इस लिस्ट के जो कानून है यानी कि कंकरेंट लिस्ट के जो कानून है इस पे आप जा सकते हैं। स्टेट गवर्नमेंट के लिए भी डिफाइन कर दिया गया। अब कई बार क्या होता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो डायरेक्टली या स्टेट गवर्नमेंट डायरेक्टली जो है ट्रांसग्रेस करते हैं अपनी बाउंड्रीज को और ऐसे सब्जेक्ट्स पे कानून बनाने की कोशिश करते हैं जो कि उनकी डोमेन में है ही नहीं। नाउ जब भी ऐसा कभी होगा तो अगर तो वो डायरेक्टली हो रहा है यानी कि अगर तो वो एक्सप्लिसिटली कर रही हैं ऐसा कोई काम तो उन्हें कॉन्स्टिट्यूशनली मना किया गया है तो उस कानून को भी इनवैलिड करार कर दिया जाएगा। लेकिन तब क्या होगा जब ये कानून जो है इम्प्लिसिटली बनाने की कोशिश की जा रही है, उसी के बारे में ये पूरी डॉक्ट्रिन बात करती है। चलिए, तो कहता है कि some time legislature go beyond the mandate implicitly. Subject matter of the law appears to fall within the uh, power of legislature on the face of it. However, the impact of the law really falls past the authority and domain of assembly. यानी कि हमें लगेगा तो ये कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने कानून बनाया है वो उसी सब्जेक्ट पे बनाया है जो कि यूनियन लिस्ट में है, लेकिन एक्चुअल में जो इसका इम्पैक्ट आ रहा होगा वो ऐसे कानून पे आ रहा होगा या ऐसे सब्जेक्ट्स पे आ रहा होगा जो कि स्टेट लिस्ट में दिए गए सब्जेक्ट्स हैं। नाउ ऐसे सभी सिचुएशंस में कोर्ट अप्लाई करते हैं doctrine of colourable legislation to nullify such legislations. So in a way आप कह सकते हैं कि doctrine of colourable legislation जो है वो प्रिवेंट करती है लेजिस्लेचर्स को from doing something which it is not entitled to do, और इसे हम कई बार क्या कह देते हैं, फ्रॉड ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन भी कह देते हैं। चलिए now KC Gajapati Narayan Deo versus state of Odisha में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि वैसे तो हमने जो है डिफाइन किया हुआ है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइंड है कि कौन सी कौन सी पावर्स किस किस स्टेट की किस किस गवर्नमेंट के पास रहेंगी, लेकिन कई बार ट्रांसग्रेशंस होती हैं, कई बार ट्रांसग्रेशंस जो हैं वो पेटेंट, मैनिफेस्ट या डायरेक्ट होती हैं। ऐसी ट्रांसग्रेशंस को पकड़ना आसान है, लेकिन but it may also be disguised, covert और इनडायरेक्ट, और it is to this latter class of cases that expression of colourable legislation has been applied in the judicial pronouncements. Now ये कहा गया कि भाई ये जो छुपी हुई ट्रांसग्रेशंस हैं जो कि इनडायरेक्टली ट्रांसग्रेशंस की जाती हैं उनके ऊपर लागू होगी the doctrine of colourable legislation. Now basically के एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने अभी अभी इस लिस्ट में देखा कि पुलिस जो है वो स्टेट लिस्ट है, अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने लेट्स से कोई कानून बनाया और वो कानून बनाया मिलिट्री के लिए, उस कानून में मिलिट्री की बात की जा रही थी, लेकिन अचानक से ये कह दिया गया कि मिलिट्री जो है वो पुलिस को कंट्रोल कर पाएगी in some of the situations. अब हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि मिलिट्री जो है वो बनाए, कानून जो बनाया गया था वो बनाया तो मिलिट्री के लिए गया था, लेकिन अल्टीमेटली कानून के जरिए पुलिस के ऊपर भी कंट्रोल पाने की कोशिश की गई सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। अब ये क्या था, ये इनडायरेक्टली पुलिस के ऊपर जो है कंट्रोल करने की कोशिश की गई, एक ऐसा सब्जेक्ट जो कि स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है उस पर कंट्रोल करने की कोशिश की गई, जो कि doctrine of colour colourable legislation की जो डेफिनेशन है उसके तहत फिट बैठेगा और इसे वॉइड डिक्लेयर किया जा सकता है। साथ ही में इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था that apparently a legislature is passing a statute purported to act within the limit of its power, yet in substance and in reality it transgressed these powers. तो आपको on the face of it तो दिखेगा कि ये जो कानून बनाया जा रहा है वो पार्लियामेंट ने या स्टेट लेजिस्लेचर ने अपने स्फीयर में रहकर बनाया है, बट जब हम उसे इन डेप्थ देखते हैं, उसका सब्सटेंस देखते हैं, उसका पिथ एंड सब्सटेंस देखकर उसकी रियलिटी जांचने की कोशिश करते हैं, तो हमें समझ आता है कि वो जो कानून था वो बेसिकली अपनी डोमेन से बाहर जाकर दूसरी डोमेन में इम्पैक्ट दिखा रहा है। ऐसे में ये जो डॉक्ट्रिन है ये फोर्स में आती है और उस कानून को वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाता है। आरसी जोशी वर्सेस अजीत मिल्स में भी कुछ बातें कही गई। क्या कहा गया? Supreme Court observed that in jurisdiction, in jurisprudence of power, colourable exercise of fraud on the legislature, legislative power and more frightfully fraud on constitution are expression which merely means that the legislature is incompetent to enact a particular law. देखिए, अक्सर ये जो doctrine of colourable legislation है इसको कई नामों से पुकारा जाता है, जैसे कलरेबल एक्सरसाइज ऑफ या फिर fraud on the legislative power या फिर इसे फ्रॉड ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन भी कह दिया जाता है। अब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे क्लैरिफाई कर दिया कि अगर आप ये कह रहे हो there is a fraud on the constitution, इसका मतलब ये नहीं है कि हम गवर्नमेंट की या लेजिस्लेचर की मोटिव या ऑब्जेक्टिव पर यहाँ पे सवाल उठा रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी या पार्लियामेंट थी जिन्होंने स्टेट गवर्नमेंट के सब्जेक्ट्स पे जाके कानून बनाया है उनका मोटिव गलत था या उनका मोटिव या उनकी नीयत, उनकी इंटेंशन गलत थी। हम सिर्फ इतनी बात कहने की कोशिश कर रहे हैं कि वे इनकम्पिटेंट थे जब वे कानून बना रहे थे जो कि उनके दायरे से बाहर था। तो basically Nageshwar versus APSRT corporation में भी ये बात कही गई that colourability is bound with the incompetency and not with any evil और bad motive. Now if the legislature has the power to make the laws then the motive is in making the law is irrelevant of course. Now इसमें भी ये बात कही गई कि भाई जब भी हम किसी डॉक्ट्रिन या किसी कानून को उठा रहे हैं और उसके ऊपर doctrine of colourable legislation लग रही है तो उसका केवल इतना सा मतलब है कि वो डॉक्ट्रिन के तहत ये जो कानून बनाया गया है वो सरकार या वो जो पार्लियामेंट या वो जो लेजिस्लेचर है उस कानून को बनाने के लिए कॉम्पिटेंट नहीं थी। हम कहीं से भी उस लेजिस्लेचर की मंशा पे, उसके इरादों पर, उसके मोटिव्स पर यहाँ पे सवाल नहीं उठा रहे हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं limitations of the applicability of the doctrine. देखिए, ये डॉक्ट्रिन हर केस में लागू नहीं होगी। कुछ जगहें हैं जहाँ पर ये डॉक्ट्रिन लागू नहीं होगी। कौन सी कौन सी है चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले तो ये जो डॉक्ट्रिन है ये केवल उन्हीं केसेस में लागू होगी जहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के द्वारा आपकी पावर को लिमिट किया गया है। जहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस में आपकी पावर लिमिटेड नहीं है वहाँ पर आप अपनी स्फीयर को अगर ट्रांसग्रेस करते भी हैं तो ये डॉक्ट्रिन लागू नहीं होगी। तो basically not applicable in situations where the power of legislature is not restricted by the constitutional provisions. तो अगर आप इफेक्टिवली, इफेक्टिवली बात करें तो आप कह सकते हैं कि सेवन्थ शेड्यूल में जो दिए गए सब्जेक्ट्स हैं आप उसके तहत रहकर काम करते हैं तो ये डॉक्ट्रिन लागू नहीं होगी। अगर आप उससे बियॉन्ड जाते हैं तो डॉक्ट्रिन लागू हो जाएगी। इसी तरह से हम ये भी देखते हैं कि ये जो डॉक्ट्रिन है ये सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशंस में लागू नहीं होती। देखिए अब होता क्या है, सारे कानून जो है वो कानून पार्लियामेंट नहीं बना सकती। इनफैक्ट अगर हम बात करें एक लॉ जो है वो पार्लियामेंट बना देती है, लेकिन उस लॉ को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो रूल्स एंड रेगुलेशंस चाहिए होते हैं वो पार्लियामेंट आगे डेलीगेट कर देती है। सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन उसे कहा जाता है। अब ऐसे में जो सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन होते हैं ये बेसिकली बनाए जाते हैं एग्जीक्यूटिव के द्वारा, यानी कि जो हमारी कार्यपालिका है, जो हमारी एग्जीक्यूटिव है वो इन कानूनों को बनाती है। अब ऐसे केसेस में भी ये डॉक्ट्रिन लागू नहीं होगी। साथ ही में कहा गया the motive of the legislature behind the impugned legislation is irrelevant to decide its legitimacy. तो बेसिकली ये जो बात कही गई ये एक और इम्पॉर्टेंट केस है, that is Ramkrishna Dalmia versus Shri justice S R Tendolkar. इसमें भी बात कही गई that there is always a presumption in favour of the constitutionality of an enactment and the burden is upon him who attacks it to show that there has been a clear transgression of the constitutional principles. देखिए यहाँ पे स्पष्ट कर दिया गया कि अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई कानून बनाया गया है, let's say parliament ने कोई कानून बनाया है और वो जो पार्लियामेंट का कानून है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली स्टेट के जो कानून की जो पावर्स हैं उसे छू रहा है या उसके स्फीयर में जा रहा है, तो आपको ये प्रूव करना होगा कि वाकई में पार्लियामेंट के कानून से ये प्रॉब्लम खड़ी हो रही है। आप अपने आप से या स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट पे ये छोड़ नहीं सकते हैं कि वे प्रूव करें कि ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। तो बर्डन ऑफ प्रूफ जो है वो आपके ऊपर रहने वाला है। साथ ही में एक और इंपॉर्टेंट केस लॉ है, that is state of Bihar versus Kameshwar Singh. इसमें बिहार लैंड रिफॉर्म्स एक्ट 1950 को यहाँ पे वॉइड डिक्लेयर किया गया था, इनवैलिड डिक्लेयर किया गया था। अब था क्या? Basically in reality the act purported to lay down a principle for determining the compensation. देखिए हम सब जानते हैं कि बिहार लैंड रिफॉर्म्स एक्ट जो थे वो ज़मींदारी सिस्टम को ख़त्म करने के लिए लाए गए थे। सो बेसिकली जो लोगों के पास काफ़ी सारी ज़मीन थी उनसे वो ज़मीन ली जा रही थी, इनडायरेक्टली उनसे छीनी जा रही थी, उसके लिए यह कानून था। तो यहाँ पर जो कंपनसेशन देने की बात आ रही थी, आप कंपनसेशन देने की कह तो रहे थे इस एक्ट में, लेकिन आप बेसिकली अगर उस एक्ट को पढ़ते थे तो आपको ये समझ आता था कि पूरी कंपनसेशन आपको नहीं दी जा रही थी। So basically this act was you know kind of distribution disturbance of fundamental rights, या फिर आप ये कह सकते हैं इन्फ्रिंजमेंट ऑफ फंडामेंटल राइट्स इस कानून से हो रही थी। तो इस कानून को जो है इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया गया। ऑलराइट, सो ये इंपॉर्टेंट केस लॉज हमने यहाँ पर देखे। आई होप कि आपको ये डॉक्ट्रिन का जो मतलब है वो समझ आया होगा। अगले सेशन में फिर एक बार मिलेंगे दोस्तों। Till then thank you and have a great day.